हे गाइस, देखो कुछ ऐसे लोग हैं जिनको मतलब आ, आ, क्या होता है कि स्टॉक Market में बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं। फोकस का मतलब वो हंड्रेड परसेंट अपना पैसा यहाँ से ही बनाते हैं, यहाँ से बनाते हैं। तो मैंने देखा किसी के पोर्टफोलियो में उन्होंने सारे स्टॉक्स को बेच दिया, एक भी शेयर नहीं, लेकिन एक स्टॉक है, केवल एक ही स्टॉक में सारा पैसा लगा दिया। भाई एक ही कंपनी में विदाउट डाइवर्सिफिकेशन, मतलब डाइवर्स किया ही नहीं है। इससे पता चलता है कि भाई बहुत बड़ा रिसर्च और बहुत बड़ा करेज की ज़रूरत पड़ेगी अगर कोई ऐसा करना चाहता है तो। सारे स्टॉक्स को बेच के केवल एक स्टॉक्स में पैसा डालना है तो। IT sector की कंपनियाँ बहुत शानदार है। कंपनी आपको देख सकते हो cash dividend, cash dividend, buy back, cash dividend, cash dividend, मतलब कंपनी जो है बहुत शानदार है। कैश मतलब डिविडेंड आपको देती रहती है कंपनी, बहुत तगड़ा डिविडेंड भी निकाल के देती है और बाय बैक ऑफर भी कंपनी लाते रहती है। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको डेट भी आपको बताया जा रहा है 2021 में। स्मॉल कैप स्टॉक है, बड़ी कंपनी नहीं है। यहाँ पर न्यूज़ पढ़िए, न्यूज़ पढ़ेंगे तो आपको कुछ पता चलेगा। यहाँ पर R system international stock surge 234 से लेकर यहाँ पर देख सकते हैं 0.4 आपको बताया जा रहा है on November 16 to intraday high बताया जा रहा है टू सेवेंटी एट रुपीज़ सत्तर पैसे। नवंबर 18 आपको बताया जा रहा है, डेट वगैरह के साथ में आपको बताया जा रहा। मतलब आप समझ लीजिए कि 18-19 परसेंट तक का आपको जो है प्रॉफिट देखने को मिला, मतलब कंटिन्यूअस स्टॉक्स में तेज़ी देखने को मिली। रीज़न आपको बताया जा रहा यहाँ पर। After private equity firm Blackstone said it would buy 52% stake in digital information आपको टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइडर में। तो यहाँ पर बताया गया कि 2904 करोड़ का, जो यहाँ पर देखोगे बताया जा रहा है 359 मिलियन डॉलर बताया जा रहा है। R system international stock surge 232 से लेकर 16 परसेंट एटीन परसेंट तक का जंप देखने को मिला, जो कि 278 रुपीज़ तक ये स्टॉक गया था। तो ये खबर आई थी जिसकी वजह से स्टॉक्स में तेज़ी भी देखने को मिला। कंपनी का नाम है आर सिस्टम इंटरनेशनल लिमिटेड। कोई इवेंट हो सकता है इसमें। अभी देखोगे तो बताया जा रहा है टू सिक्सटी टू रुपीज़ में है ये स्टॉक पिछले पाँच दिनों से, तो मतलब धीरे धीरे स्टॉक ऊपर ही जा रहा है। पिछले एक महीने से कंसोलिडेट कर रहा है, पिछले छः महीने से भी ये स्टॉक पूरा कंसोलिडेट कर रहा है, क्योंकि आ, सारे स्टॉक्स IT stocks में गिरावट भी देखने को मिला। पिछले एक सालों से ये स्टॉक जो है गिरा हुआ। थ्री फिफ्टी रुपीज़ से ये स्टॉक गिरा हुआ। अगर आप इसका परसेंटेज में देखना चाहेंगे तो पक्का आप समझ लीजिए कि ट्वेंटी थर्टी परसेंट तक का तो गिरावट है, बीच में थर्टी नाइन मतलब फोर्टी परसेंट तक का भी गिरावट था। लेकिन ये स्टॉक बहुत अच्छे प्राइस पे मिल रहा, बहुत अट्रैक्टिव और बहुत अच्छे प्राइस पे आपको देखने को मिल रहा। मतलब बोला जाता ना कि भाई fair, fair value, fair price है कि नहीं भाई, इट्स नॉट फेयर करके बोला जाता है। तो ये वो फेयर चीज़ है जहां अगर हम खरीदते हैं तो हमें कोई टेंशन नहीं होगा, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कभी कोई नुकसान नहीं होगा और केवल प्रॉफिट ही आपको देखने को मिलेगा। आर सिस्टम इंटरनेशनल लिमिटेड यहाँ पर देख लीजिए तो स्टॉक आपको देखने को मिला केवल टू सिक्सटी टू रुपीज़ में।
स्टॉक का नाम आप लोगों ने देख लिया यहाँ पर। अब इसका चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे तो लंबे समय में इसने भी हज़ारों परसेंट तक का रिटर्न बना कर दिया है। नीचे से जहाँ से ये गिरा हुआ ऊपर से देखोगे तो इसने सिक्स सेवन थाउजेंड परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया। हालांकि बीच में इसमें गिरावट भी देखने को मिली थी जो कि 77 या 80 परसेंट का था। सेम यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिला, सेम यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिला, यहाँ पर भी गिरावट देखने को मिला। देखो फर्स्ट गिरावट के बाद स्टॉक्स बहुत ऊपर गया, सेकेंड गिरावट के बाद भी स्टॉक बहुत ऊपर गया, थर्ड गिरावट के बाद आप समझ लो इशारा। डिविडेंड यील्ड देखोगे कंपनी का तो बहुत सुपर है। इतना ज़्यादा डिविडेंड कौन देता पहले ये तो बताइए। यहाँ पर यहाँ देख लीजिए बताया जा रहा three point seven zero four percent तक का डिविडेंड बताया जा रहा है यहाँ पर। फोर परसेंट कुछ ज़्यादा नहीं हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया। और पी रेशियो देख लीजिए केवल ट्वेंटी थ्री का है। इससे ये पता चलता स्टॉक ओवर वैल्यूड नहीं है। स्टॉक के बारे में और जानकारी यहाँ पर हम देख लेंगे। हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखते हैं जिसको बोलते हैं इनकम स्टेटमेंट। एनुअली देखते हैं। एनुअली का मतलब लंबे समय का। अब लंबे समय का देखते हैं तो भाई पिछले यहाँ पर 2017 से और 2021 तक का जो डिफरेंस देखने को मिला, केवल इंप्रूवमेंट ही देखने को मिली है। ये 2017 से ये आपको बताया जा रहा है 2021 तक। ये आपको बताता है रेवेन्यू एंड नेट इनकम आपको बताता। तो धीरे धीरे अगर आप देखोगे तो ये केवल ऊपर ही जाता जा रहा है लॉन्ग टर्म में। साथ में इनका जो ये नेट प्रॉफिट है वो भी तो धीरे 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 इंक्रीज ही हो रहा है ना, वो भी डिक्रीज नहीं हो रहा। ये देख लीजिए परसेंटेज वाइज में अगर आप देखना चाहते हो रेवेन्यू, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, इनकम वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको बताया जा रहा है। नेट प्रॉफिट मार्जिन या ई पी एस यहाँ पर देखने को मिला, ई बीटा हो गया, ये सारी चीज़ें हैं। अब बैलेंस शीट की बात कर लेते हैं तो ये है बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में बताया जा रहा है कि भाई देखो असेट से लाइबिलिटी कम है, लाइबिलिटी जितना ज़्यादा कम रहेगा उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा हमारे लिए। एनुअल अगर हम देखते हैं तो एनुअल में अगर आप देखो तो लाइबिलिटी कंपनी के पास जो है वो बहुत कंट्रोल है। मतलब समझ लीजिए कि सौ रुपये की कंपनी है तो सौ रुपये की कंपनी में भाई अगर मान लेते हैं कि ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का अगर डेट रहेगा तो कोई टेंशन नहीं है, चलेगा। कंपनी इसको बेचने के बाद फिर भी सेवेंटी फाइव रुपीज़ अपने पास रख सकती है, है कि नहीं है। तो कंपनी के पास ज़्यादा डेट वगैरह भी नहीं है, जो कि बहुत सही चीज़ है। शायद इसका शेयर कैपिटल चेंज हो जाएगा। क्यों चेंज हो जाएगा? बायबैक किया गया था, यहाँ पर देख लीजिए शेयर कैपिटल आपको चेंज होता हुआ नज़र आ रहा, यहाँ देख सकते हो इक्विटी शेयर कैपिटल पहले ट्वेल्व था, अभी इलेवन के बाजू में। तो क्या बाय बैक वगैरह ये करते रहते हैं। रिजर्व में सरप्लस देख लीजिए तो पहले टू थर्टी फोर करोड़ का था, आज के रेट में देख लीजिए थ्री फोर्टी टू करोड़ का, जो कि हाईएस्ट है, देख लीजिए हाईएस्ट है। तो इससे ये पता चलता है कि कंपनी अपने सरप्लस को बढ़ाने में कोई मतलब जो है ये नादानी नहीं करती है। कंपनी के पास लॉन्ग टर्म बोरिंग तो पहले 1.5 करोड़ समथिंग था, बीच में 3.95 करोड़ था, लेकिन अभी देखिए 0.65 मतलब केवल 65 लाख है, और वो भी लॉन्ग टर्म बोरिंग कुछ नहीं है कंपनी के पास। शॉर्ट टर्म बोरिंग तो देखिए कंपनी एकदम ज़ीरो, एक भी रुपए का कर्ज नहीं है, मतलब ये बहुत अच्छी चीज़ है, पॉजिटिव साइन आपको बताया जा रहा है। और कंपनी के पास तो भाई कैश भर भर के पड़ा हुआ, 85 करोड़ का तो कैश लेके कंपनी बैठी है और 3-4 करोड़ का डेट है। तो सारा पैसा जो है, और ऊपर में रिजर्व भी तो बचाया है ना कंपनी ने, तो ये सारा पैसा जो कंपनी बचा के रखी है ये in the form of dividend share holders को वापस कर देती है। इससे पता चलता है कि कंपनी बहुत इफेक्टिव है और बहुत सही है।
कंपनी जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, मशीन लर्निंग के ऊपर काम करती है। साथ में इस कंपनी ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ पार्टनरशिप कर रखा है। माइक्रोसॉफ्ट तो आपको पता ही होगा, उनके साथ भी ये मतलब इनके पास ग्लोबल बहुत सारे क्लाइंट आपको देखने को मिल जाएंगे, बहुत सारे क्लाइंट हैं। और जिस फील्ड में ये कंपनी काम कर रही है ना टेक्नोलॉजी की दुनिया में, मतलब एक अलग लेवल पे ही है। तो आइए पोर्टफोलियो देखते हैं। Bhavuk Tripathi portfolio and holding 1101.2 crore का पोर्टफोलियो है, हज़ारों करोड़ का पोर्टफोलियो है। लेकिन इसमें केवल एक ही स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया गया है, केवल एक स्टॉक में। और ये जो स्टॉक मैंने आपको बताया वो यही है, देख लीजिए, देख लीजिए IT sector का स्टॉक। यहाँ पर इसी स्टॉक्स में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, केवल एक ही स्टॉक है बस। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि अच्छी चीज़ों को केवल रिसर्च करो, ऐसे ही मत खरीद लो। बहुत ज़्यादातर लोग तुक्का मारते हैं, हाँ ये ठीक है, ओके है, खरीद लेता हूँ। नहीं, तुक्का मत मारा करो, अच्छी चीज़ों को खरीदा करो। ख़रीदने से पहले रिसर्च बहुत ज़्यादा किया करो, टीम बनाओ, टीम बना के रिसर्च किया करो, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट किया करो भाई। और देखो, अगर आपकी तबीयत ख़राब होती है तो हम किससे एडवाइस लेते हैं? पड़ोस से नहीं, डॉक्टर से एडवाइस लेते हैं। जब अगर केस करना होता है तो किससे एडवाइस लेते हैं? पड़ोस से या फ्रेंड से, वकील से। तो भाई जब स्टॉक Market है तो अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस करना है ना, पूछना है ना, कंसल्ट करना है ना उनसे। अगर ऐसे कर लोगे तो नुकसान हो सकता है। तो इसलिए सोच समझ के आराम से, मैं आपको कोई एडवाइस नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको बस चीज़ें आपके सामने रख रहा हूँ। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।